Hello friends, D K Sinha this side. Week की समाप्ति हो गई, अब अगले वीक की तैयारी करना है। तो चलिए Indian stock market को नेविगेट करते हैं, डिकोड करते हैं और मार्केट की जो वेव्स है उसके अनुसार जानने की कोशिश करते हैं कि आने वाले सप्ताह में क्या पॉसिबिलिटी बन सकती है Indian stock market में। हम इस वीडियो में technical analysis करेंगे Nifty की, Bank Nifty की और fin Nifty की, ताकि हम मार्केट में जो फॉर्मेशन बन रहे हैं उसके अनुसार support and resistance level का पता लगा सकें, जो शायद मार्केट आने वाले वीक में उन्हें रिस्पेक्ट कर सके। तो दोस्तों वीडियो को अभी से लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर दीजिए नोटिफिकेशन के लिए, ताकि आप हमेशा अपडेटेड रहें। चलिए इस चर्चा की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले ब्रॉडर Indian stock market का एक आउटलुक लेते हैं कि लास्ट वीक में मार्केट ने परफॉर्म कैसा किया। हम इसके लिए मेजर सेक्टर को देखेंगे जिनका वेटेज Nifty 50 में करीब 75% है। तो फाइनेंशियल्स को अगर देखें तो बुलिश था 0.78% से, वहीं IT sector में गिरावट दर्ज की गई 1.35% से और एफएमसीजी सेक्टर ऑलमोस्ट फ्लैट रहा, 0.11% की गिरावट केवल दर्ज की गई और ऑयल एंड गैस सेक्टर भी फ्लैट रहा, ऑलमोस्ट फ्लैट ही बोलेंगे क्योंकि ये बुलिश था 0.14% से। वहीं मिड कैप इंडेक्स जो 50 स्टॉक्स वाला इंडेक्स है वो डाउन था 0.2% से, लेकिन मार्केट में पिछले वीक में स्मॉल कैप स्टॉक्स में गिरावट दर्ज की गई और वो गिरावट काफी बड़ी गिरावट थी। Market week on week basis पे 2.6% से नीचे टूट गया। अब एक नजर डालते हैं फ्रंटलाइन इंडेक्स पे, तो Nifty 50 बुलिश था 0.51% से, वहीं Bank Nifty ने पिछले वीक में ब्रॉडर मार्केट को आउट परफॉर्म किया और बुलिश था 1.16% से। Bank Nifty के अगर कॉन्स्टिट्यूएंट्स की बात करें तो Nifty प्राइवेट बैंक्स का जो इंडेक्स है वो 0.67% से बुलिश था, वहीं पब्लिक सेक्टर बैंक्स का जो इंडेक्स है Nifty पीएसयू बैंक्स वो बुलिश था 3.1% से। तो हम ये बोल सकते हैं कि लास्ट वीक में बैंकिंग सेक्टर ने एक बहुत शानदार परफॉर्मेंस दर्शाया। तो लास्ट वीक में मार्केट का सेंटिमेंट्स कैसा रहा, मार्केट का मूड कैसा रहा, तो मार्केट मूड इंडेक्स को चेक करते हैं जो Nifty 50 के प्रति फियर एंड ग्रीड एस्पेक्ट को इंडिकेट करता है। तो उसकी करंट रीडिंग पिछला वीक जब समाप्त हुआ तो वह है 34.23। इसका तात्पर्य है कि वो फियर जोन में है और उसके पहले वाले वीक में वो 40.39 था। इसका मतलब मार्केट के सेंटिमेंट्स में थोड़ा सा गिरावट आई है, इसमें तो कोई शक नहीं है, लेकिन अभी भी वो फियर जोन में है और एक वीक पहले भी वो फियर जोन में था। तो चलिए अभी स्ट्रेट वे चलते हैं प्राइस चार्ट में, जहाँ Nifty, Bank Nifty और Fin Nifty के technical analysis करते हैं, प्राइस एक्शन को समझते हैं, support and resistance लेवल को मार्क करते हैं जो शायद मार्केट आने वाले वीक में उन्हें रिस्पेक्ट कर सकता है। दोस्तों वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा।
Willing to succeed in the stock market? Join DK's Diamond Club channel membership for fundamental and technical analysis. Learn strategies and risk management to stay ahead of the curve. Join now and attend our weekly meetings every Sunday.
ये Nifty 50 इंडेक्स जो Indian stock market का फ्रंटलाइन इंडेक्स है उसका वीकली प्राइस चार्ट है। लास्ट वीक में दोस्तों इसने एक अनदर ऑल टाइम हाई बनाया और वो ऑल टाइम हाई था 22,525.65। बट फाइनली जो लास्ट वीक में उसकी क्लोजिंग हुई वो हुई 22,493.55 पे। तो इसका मतलब ऑलमोस्ट अगर आप देखें तो ऑल टाइम हाई के पास में ही करीब करीब क्लोज हुआ। अब देखिए ट्रेंड कितना स्ट्रांग है, प्राइस एक्शन को पहले समझते हैं। ये देखिए एक मासिव इंपल्स का फॉर्मेशन हुआ, हार्डली कोई करेक्शन हुआ इसमें, उसके बाद यहाँ दो सप्ताह तक करेक्शन हुआ और उसके बाद फिर से ये अप ट्रेंड मूव चल रहा है। तो पिछले चार वीक से मार्केट लगातार बुलिश है वीक ऑन वीक बेसिस। अब ट्रेंड इतना स्ट्रांग है दोस्तों कि यहाँ पर मैंने पहली बार ऐसा किया है कि एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज फाइव को यहाँ पे प्लॉट किया है। अब इसके प्राइस एक्शन को देखें तो जब भी माइनर करेक्शन हो रहा है तो ईएमए फाइव जो है वीकली चार्ट पर वो एक सपोर्ट के रूप में काम कर रही है। बुल्स डोमिनेंट फैक्टर है मार्केट में और बेयर्स अगर मार्केट को नीचे लाने की कोशिश करते हैं तो ये ईएमए फाइव जो है पियर्स थ्रू एक्शन तो होता है बट फाइनली प्राइस उसके ऊपर में क्लोज होती है। केवल यहाँ पर जो है प्राइस उसके नीचे में क्लोज हुई थी लेकिन सस्टेन नहीं कर पाई और उसके बाद वाले वीक में ही one white soldier candle stick pattern का फॉर्मेशन।
अब यहाँ देखिए इस जगह का एक एरिया, ये जो ऐसा एरिया है जहाँ पे प्राइस बार-बार रिजेक्ट हो रही थी, ये एक रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा था, तो ऑब्वियसली अब ये एक सपोर्ट के रूप में काम करेगा। तो इसी कारण से अगर हम यहाँ पर देखें तो ये जोन बड़ा सिग्निफिकेंट है। 22,000 का लेवल जो है, ये जहाँ पे प्राइस बार-बार स्ट्रगल कर रही थी और फाइनली यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ। तो ये 22,000 से लेके 22,200 का जो लेवल है वो एक स्ट्रॉन्ग डिमांड एरिया के रूप में रिफ्लेक्ट हो रहा है। अगर हम देखें ब्रॉडली तो यहाँ पर एक बुलिश फ्लैग का ब्रेकआउट हुआ है, मासिव इंपल्सिव वेव का फॉर्मेशन है, तो टारगेट तो काफी बड़े आएँगे इसके। आ, जो Nifty के अगर हम बुलिश फ्लैग के हिसाब से टारगेट को प्रोजेक्ट करें तो चलिए टारगेट को प्रोजेक्ट करने की कोशिश करते हैं। तो इस हिसाब से टारगेट 23,500 का टारगेट निकल के आ रहा है। फिलहाल वो तो काफी दूर है, तो अभी तो हम बात कर रहे हैं कि अगले वीक में, आने वाले वीक में क्या संभावनाएँ बनेंगी। तो डेली प्राइस चार्ट में चलते हैं। यहाँ देखिए मैंने दो ट्रेंड लाइन खींची है। इस ट्रेंड लाइन को ध्यान से देखिए, प्राइस का सपोर्ट, प्राइस का सपोर्ट, प्राइस का सपोर्ट। और हम ट्रेंड लाइन को ऐसे भी खींच सकते हैं, प्राइस का सपोर्ट, प्राइस का सपोर्ट, प्राइस का सपोर्ट। अब ये दोनों ट्रेंड लाइन के बीच का जो जोन है ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है। और इसी जोन में अगर ध्यान से देखें तो E M A 21 and volume weighted moving average भी डेली प्राइस चार्ट में आ रहा है। इसका मतलब जो हम लोगों ने डिमांड एरिया प्लॉट किया और मार्क किया प्राइस चार्ट में, वीकली चार्ट में, वो वैलिड नजर आ रहा है। यहाँ पर क्या यहाँ पर इंटरमीडिएट सपोर्ट भी है? तो ये देखिए मैं एक हॉरिजॉन्टल लाइन खींच रहा हूं, ये हॉरिजॉन्टल लाइन बड़ी इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है दोस्तों? प्राइस का रिजेक्शन है और इसके बाद 3 दिन की कैंडल को देखिए, करीब करीब स्पिनिंग टॉप का फॉर्मेशन है, स्मॉल बॉडी कैंडल है, बट 22,300 का लेवल डिफेंड होता हुआ नजर आ रहा है मार्केट में। इस कैंडल को देखें जो बुलिश एंगल्फिंग कैंडल है, तो लार्ज लोअर शेडो का फॉर्मेशन इंडिकेट करता है कि ये एक इंटरमीडिएट जोन है। इसका मतलब 22,200 से 22,300 का जो जोन है वो एक इमीडिएट डिमांड एरिया है, इंटरमीडिएट डिमांड एरिया बोलेंगे। अब यहाँ पर देखें तो इसको देखें, कप एंड हैंडल पैटर्न का ब्रेकआउट है, ये एक देखिए हैंडल का फॉर्मेशन है। तो इसके अनुसार अगर हम टारगेट निकालें तो क्या संभावित टारगेट आता है, तो चलिए इसे निकालने की कोशिश करते हैं। तो टारगेट आता है 22,850 और उसके बाद 23,270। तो हम बोल सकते हैं आने वाले वीक में 22,800 पचास करीब करीब एक रेजिस्टेंस के रूप में काम करेगा। अब ये रेजिस्टेंस बोलना भी उचित नहीं है, क्योंकि जब ऑल टाइम हाई पर Nifty ट्रेड हो रहा है तो प्राइस एक्शन के अनुसार कोई रेजिस्टेंस नहीं है। Of course price over extended होगी तो करेक्शन होगा मार्कअप फेज में। अगर मैं एक से एक ट्रेंड लाइन खींचूं तो फिलहाल इसको ध्यान से देखिए, एक इमीडिएट रेजिस्टेंस तो यहीं पे फेस कर रही है क्योंकि ये राइजिंग प्राइस चैनल में ट्रेड हो रहा है, तो यहाँ पर एक इमीडिएट रेजिस्टेंस है और इसीलिए लॉस ऑफ मोमेंटम हमने देखा सेवेंथ मार्च को, जो लास्ट ट्रेडिंग सेशन था लास्ट वीक का, कहीं ना कहीं लॉस ऑफ मोमेंटम हमें नजर आ रहा है। तो एक पॉसिबिलिटी बनती है कि मार्केट इस तरह से वेवल फॉर्मेशन कर रहा है, अपर फाइबर से प्राइस रिजेक्ट होती है, लोअर फाइबर में आती है, तो अल्टीमेटली ये डिमांड एरिया डिफेंड होने के चांस हैं और उसके बाद जब ट्रेंड का रिजम्पशन होगा तो टारगेट 22,800 से 22,900 के बीच में आ सकता है। तो चलिए अब बढ़ते हैं Bank Nifty के प्राइस चार्ट में और Bank Nifty की technical analysis करते हैं। पहले Bank Nifty में वीकली प्राइस चार्ट को देखते हैं और प्राइस एक्शन को समझने की कोशिश करते हैं। तो लास्ट वीक में Bank Nifty की जो क्लोजिंग हुई 47,835.8। अब Nifty और Bank Nifty में एक बहुत बेसिक डिफरेंस है। Nifty ऑल टाइम हाई पे ट्रेड हो रहा है, जबकि Bank Nifty अभी ऑल टाइम हाई से थोड़ा दूर है। इसका ऑल टाइम हाई है 48,636.45, जो इसने दिसंबर 2023 में बनाया। लेकिन ट्रेंड तो बुलिश है और यहाँ पर देखिए जब भी करेक्शन होता है तो ईएमए 55 मेजर करेक्शन जब भी होता है वीकली चार्ट में ईएमए 55 एक सपोर्ट के रूप में एक्ट कर रही है। सिग्निफिकेंट बात क्या है कि जब रिसेंट टाइम में एक मेजर करेक्शन हुआ तो प्राइस ने ईएमए 55 को टेस्ट नहीं किया, केवल ये जो एक विंडो थी, जो गैप था, इसे फिल किया और बाउंस बैक हो रहा है, जो कहीं ना कहीं इंडिकेट करता है कि ब्रॉडर मार्केट में बुल्स ज्यादा कंट्रोल में है, जिन्होंने इवन ईएमए 55 तक जो मीन रिवर्जन होता है वहाँ तक उसको प्राइस को गिरने नहीं दी। अब यहाँ पे ध्यान से देखें तो ये एरिया इसके लिए इमीडिएट एक रेजिस्टेंस होगा। ये देखिए कंसोलिडेशन बैंड है जिसके पास में ये पहुँच रहा है, तो ये एक इमीडिएट रेजिस्टेंस के रूप में आने वाले वीक में काम कर सकता है। अब यहाँ पे ध्यान से देखें तो दो ट्रेंड लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, प्राइस का resistance, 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 support, support. तो एक राइजिंग प्राइस चैनल में ये ट्रेड हो रहा था जहाँ अपर फाइबर जो है वो रेजिस्टेंस के रूप में एक्ट कर रही थी, प्राइस गिरती थी, लोअर फाइबर पे सपोर्ट लेती थी, प्राइस ऊपर जाती थी, lower fibre upper fibre resistance लेकिन यहाँ भी आप देखें तो ये जब गिरावट हुई तो लोअर फाइवर को प्राइस ने टेस्ट नहीं किया, जो ऑलमोस्ट किस कर रहा है ईएमए 55। अब ये गैप को फिल करने शायद ये करेक्शन आया था और ये गैप भी फिल हो गया है। अब पिछले चार वीक से bank Nifty बुलिश नजर। अब यहाँ गौर से देखें तो मार्केट की साइकोलॉजी हमें समझ में आई। वो कैसे समझ में आएगी? यहाँ पे देखिए प्राइस का बार बार सपोर्ट था और उसके बाद ये प्राइस यहाँ स्ट्रगल कर रही थी अपसाइड मूव में, तो 47,000 का जो लेवल है वो एक स्ट्रॉन्ग बेस बन गया है Bank Nifty. अब इसके बाद अगर हम देखें तो ये लेवल को अगर देखें तो ये एक रेजिस्टेंस था, तो ये इनफैक्ट जो था एरिया, ये डिमांड एरिया था पहले, जब तक ये ब्रेकडाउन नहीं हुआ था। अब ये यहाँ पर रेजिस्टेंस के रूप में एक्ट कर रहा था जिसका ब्रेकआउट हो गया। लास्ट वीक की कैंडल देखें, इस जोन को निकाल ली, तो यहाँ पर 47,000 से 47,400 का जो जोन है, ये जो जोन है एंटायर जोन, ये डिमांड एरिया के रूप में एक्ट करने की संभावना है। जहाँ तक रेजिस्टेंस का सवाल है तो इमीडिएट एक रेजिस्टेंस है 48,200 और वहीं से देखिए लास्ट वीक की कैंडल का जो अपर शैडो है वो काफी बड़ा है और प्राइस यहाँ से रिजेक्ट होती हुई नजर आ रही है और यहाँ पे फिर प्राइस का रेजिस्टेंस है तो 48,200 से 48,500 एक सप्लाई बैंड के रूप में एक्ट कर सकता है। लेकिन अगर हम थोड़ा सा लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव में टारगेट देखें तो यहाँ ध्यान से देखें, ये एक वेल डिफाइंड इंपल्सिव वेव है, ये वेल डिफाइंड इंपल्सिव वेव है। तो इसके अनुसार अगर हम टारगेट को प्रोजेक्ट करने की कोशिश करें तो क्या टारगेट निकल के आता है? केवल हम वेव एनालिसिस से प्रोजेक्ट कर रहे हैं। तो दोस्तों इसका टारगेट जो है 127.2% एक्सपांशन का टारगेट 50,122 निकल के आता है और 161.8% 52,108। तो इसका मतलब Bank Nifty में ऊपर जाने का क्वेश्चन काफी बड़ा है और जैसे ही ये 48,500 के लेवल को निकालेगा तो आप देखिए यहाँ पर आपको कप एंड हैंडल पैटर्न बनता हुआ नजर आएगा, जो एक बहुत इंपॉर्टेंट ब्रेकआउट होगा। तो फिलहाल तो इतने बड़े टारगेट की बात नहीं करते हैं, आने वाले वीक के बारे में हम चर्चा कर रहे हैं। तो चलिए अब डेली प्राइस चार्ट में चलते हैं। यहाँ डेली प्राइस चार्ट में कुछ बहुत इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन, वो क्या है दोस्तों, शॉर्ट टर्म में अगर आप देखें तो ये डाउन ट्रेंड में आ गया था और मार्केट स्ट्रक्चर जो था lower highs and lower lows का था। यहाँ पे ईएमए 21 ने ईएमए 55 को क्रॉस अंडर कर लिया था, अब क्रॉस ओवर भी कर लिया है। इसका मतलब ये शॉर्ट टर्म ट्रेंड के अगेंस्ट में ये डबल बॉटम बना, डबल बॉटम का ये अपेक्स था, ब्रेकआउट हुआ, प्राइस फिर से डिमांड एरिया में आई, प्राइस ने रिस्पेक्ट किया वॉल्यूम वेटेड मूविंग एवरेज को। यहाँ पे मॉर्निंग स्टार का फॉर्मेशन हुआ और फिर प्राइस ऊपर जा रही है। इस ट्रेंड लाइन को देखें, प्राइस का रेजिस्टेंस, प्राइस का रेजिस्टेंस, प्राइस का रेजिस्टेंस और इसका ब्रेकआउट हुआ। तो अगर इसको गौर से देखें तो ये लेफ्ट शोल्डर है, ये मल्टी हेड्स फॉर्मेशन है जो कॉम्प्लेक्स हेड एंड शोल्डर में होता है, और ये एक राइट शोल्डर है। तो ये इनवर्स हेड एंड शोल्डर का ब्रेकआउट है। अगर इस इनवर्स हेड एंड शोल्डर के अनुसार हम टारगेट को प्रोजेक्ट करें, ये देखिए पॉइंट ऑफ ब्रेकआउट से मैं प्रोजेक्ट करता हूं तो ये आता है 49,350 के आसपास, जो मोरलेस ये जो राइजिंग चैनल का जो अपर फाइबर है उसका भी कॉन्फ्लुएंस है। तो हम बोल सकते हैं कि आने वाले सप्ताह में इमीडिएट रेजिस्टेंस 48,200 से 48,500 है और ये लेवल टूटेगा तो फिर 49,300 से 400 के जोन में Bank Nifty के जाने की संभावना बनेगी। अब यहां पर देखिए प्राइस का मल्टीपल सपोर्ट, ये प्राइस का रिजेक्शन है और यहाँ प्राइस ने कंसोलिडेट किया है, तो ये जोन डिमांड एरिया के रूप में निकल के आता है। तो ओवरऑल ट्रेंड Bank Nifty में भी काफी बुलिश है, काफी कुशन है अपसाइड जाने का। Loss of momentum last trading session में इसलिए देखा गया क्योंकि यहाँ देखिए एक बहुत बड़ा गैप था और यहाँ पर एक डोजी जैसा फॉर्मेशन था। ये इनफैक्ट एक माइनर रेजिस्टेंस है, कोई मेजर रेजिस्टेंस नहीं है। और ये डिमांड एरिया को रिस्पेक्ट करने के बाद जब ट्रेंड का रिजम्पशन होगा तो फिर हम अपसाइड मोमेंटम डेवलप होता हुआ देखेंगे। अब चलिए बढ़ते हैं फाइनेंस Nifty की technical analysis करते हैं, fin Nifty. अब हम Nifty फाइनेंशियल सर्विसेज इंडेक्स को देख रहे हैं। ये वीकली प्राइस चार्ट है। लास्ट वीक में इसकी क्लोजिंग हुई 21,005.85 पर और ये आप देखिए राइजिंग प्राइस चैनल में ट्रेड हो रहा है। ये अपर फाइबर रेजिस्टेंस है, लोअर फाइबर सपोर्ट है। तो वैसे भी साइक्लिक फिनोमिनन के हिसाब से इसको जो इमीडिएट रेजिस्टेंस ऑफ कोर्स मिलेगा इस जोन में जो कंसोलिडेशन बैंड है, लेकिन अल्टीमेटली प्राइस अपर फाइबर पे जाने की संभावना है। तो हम बोल सकते हैं कि अगला पॉसिबल मूव 22,300 हो सकता है। लेकिन फिलहाल अगले वीक में क्या पॉसिबिलिटी है, तो अगले वीक में ये कंसोलिडेशन बैंड है, तो 21,200 से लेकर 21,400 इमीडिएट रेजिस्टेंस एरिया है, सप्लाई बैंड है। और डाउन साइड में अगर हम बात करें तो ये देखिए प्राइस का रेजिस्टेंस था, प्राइस का रेजिस्टेंस था, प्राइस ने यहाँ पे टिपिकली कंसोलिडेट किया है, तो 20,500 से 20,700 एक सपोर्ट जोन के रूप में एक्ट करने की संभावना है। अब बढ़ते हैं डेली प्राइस चार्ट में। तो डेली प्राइस चार्ट में यहाँ हम क्या देखते हैं कि जैसे Bank Nifty शॉर्ट टर्म में डाउन ट्रेंड में आया था, Fin Nifty भी वैसे ही कुछ प्राइस एक्शन है। यहाँ देखिए ईएमए 21 ने ईएमए 55 को क्रॉस अंडर किया था, अब क्रॉस ओवर भी हो चुका है। ये डबल बॉटम का फॉर्मेशन है और ये रेजिस्टेंस एरिया था जिसका ब्रेकआउट हो गया है। तो यहाँ पर भी प्राइस एक्शन ये इंडिकेट कर रहे हैं कि जो शॉर्ट टर्म में ये डाउन ट्रेंड में आया था उसका भी ट्रेंड रिवर्सल अब हो चुका है। यहाँ देखिए बहुत प्रोमिनेंटली समझ सकते हैं, ये एंटायर जोन जो है सप्लाई एरिया है, या मार्केट स्ट्रक्चर अब हायर हाइज का टर्न होता हुआ नजर आ रहा है। तो अब यहाँ पर अगर हम देखें कि डबल बॉटम के हिसाब से टारगेट क्या आता है, इसको अगर हम प्रोजेक्ट करते हैं तो देखिए 21,400 का टारगेट आता है जो इस सप्लाई जोन में ही पड़ रहा है। इसका मतलब वहां तक प्राइस गई तो इस सप्लाई जोन में जाने के बाद एक बार करेक्शन की संभावना बनेगी और उसके बाद प्राइस में कहीं ना कहीं माइनर करेक्शन हो सकता है, बट ट्रेंड इसका बुलिश है।
मैं उम्मीद करता हूं कि stock market का जो वीकली एनालिसिस का ये वीडियो आता है, जिसमें हम आने वाले वीक की बारे में चर्चा करते हैं, support and resistance को मार्क करते हैं फ्रंटलाइन इंडेक्स के ऊपर में, जो आपको शायद मदद करता होगा अगले वीक में मार्केट के स्टैंड क्या होंगे उसको समझने। साथ में मैं उम्मीद रखता हूं कि आप सभी technical analysis के कोर्स को पूरा कर रहे होंगे, जो इस चैनल के ऊपर में जीरो टू हीरो की प्लेलिस्ट है, पॉडकास्ट है, उसके माध्यम से आप स्टेप बाय स्टेप सीख रहे होंगे, जीरो टू हीरो वन से स्टार्ट करके आगे बढ़ रहे हो। अगर आप वो सीख रहे हैं तो जो मैं एक्सप्लेन करता हूं प्राइस एक्शन को, जब भी स्टॉक की एनालिसिस करते हैं या मार्केट की एनालिसिस करते हैं तो आपको बेहतर तरीके से समझ में आएगा। आप उसे मान सकते हैं कि जो एनालिसिस के वीडियो आते हैं वो प्रैक्टिकल्स हैं, जो थियरी हमने सीखी है जीरो टू हीरो में। तो दोस्तों वीडियो को ढेर सारे लाइक कीजिए, आपके कमेंट्स का मैं इंतजार होगा। क्या आप जीरो टू हीरो के प्लेलिस्ट के माध्यम से सीख रहे हैं और आपको उससे मदद मिल रही है? ये सारी बातें मैं चाहूंगा कि आप इस वीडियो के कमेंट्स में लिखें। देखने के लिए धन्यवाद, फिर मिलेंगे अति शीघ्र।